नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 4 जुलाई। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अब सॉफ्टवेयर के माध्यम से शुरू होगा चकबंदी का काम। Bihar में एक बार फिर से शुरू हो सकता है जनता दरबार। पंचायत चुनाव में मतगणना के दौरान होगी वीडियोग्राफी। Bihar में 5 जुलाई तक मुफ्त में मिलेगा राशन। भारत बायोटेक ने की कोवैक्सीन के ट्रायल के थर्ड फेज के नतीजों की घोषणा। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सरकारी बैंकों में निकाली जाएगी क्लर्क की बम्पर भर्तियां। ग्रेजुएट उम्मीदवारों के लिए नौकरी पाने का सुनहरा मौका। इंस्टीट्यूट ऑफ बैंकिंग सिलेक्शन यानी कि IBPS ने बैंकों में क्लर्क के पद पर भर्ती के लिए परीक्षा का आयोजन करने का ऐलान कर दिया है, जिसके तहत देश के विभिन्न सरकारी बैंकों में बहुत से पदों पर क्लर्क की भर्तियां की जाएंगी। जिसके तहत अब UGC से मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से किसी भी विषय में 3 साल का ग्रेजुएशन पूरा कर चुके इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर के छात्र भी शामिल हो सकते हैं। जिसके बाद सही तरीके से आवेदन भरने के बाद आपको IBPS clerk prelims परीक्षा देनी होगी। परीक्षा के आधार पर ही आपको नौकरी दी जाएगी। परीक्षा से जुड़ी सारी जानकारी लेने के लिए आप IBPS की आधिकारिक वेबसाइट ibps.in पर जा सकते हैं। Bihar में एक बार फिर से शुरू हो सकता है जनता दरबार। से एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जनता दरबार लगने वाला है। इस बाबत मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने व्यक्तिगत रूप से तैयारियां तेज कर दी हैं। इसी क्रम में बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार सीएम सचिवालय में बन रहे जनता दरबार की शील्ड का मुआयना लेने पहुंचे, जिसके बाद अब यह उम्मीद जताई जा रही है कि सीएम का जनता दरबार मुख्यमंत्री आवास पर नहीं बल्कि सीएम सेक्रेटेरिएट में ही लगाया जाएगा। कोरोना के मामलों में कमी आने के साथ ही इसकी प्रक्रिया तेज कर दी गई है। जानकारों की माने तो शेल्ड के बन जाने के बाद प्रत्येक सोमवार को जनता दरबार का आयोजन किया जा सकता है, जिसमें मुख्यमंत्री आम जनता की बात सुनेंगे। आज बिहारी बर्थडे स्पेशल में हम बात करेंगे ऐश्वर्या निगम की। ऐश्वर्या निगम एक भारतीय गायक हैं। उन्हें हिंदी फिल्मों में पार्श्व गायक के रूप में जाना जाता है, खासकर दबंग जैसी फिल्मों के लिए। उन्हें दबंग के गीत मुन्नी बदनाम हुई के लिए कई पुरस्कार मिले हैं। ऐश्वर्या का जन्म Bihar के muzaffarpur जिले में हुआ था। उनकी मां आरती रंजन मुखर्जी सेमिनरी muzaffarpur में लेक्चरर के रूप में काम करती हैं, जबकि उनके पिता मुकेश रंजन पंजाब नेशनल बैंक में मैनेजर हैं। उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा सनशाइन प्रेप हाई स्कूल muzaffarpur से ही की है। निगम ने अपने बचपन में न्यू कॉलोनी शेरपुर muzaffarpur Bihar में बिताया है। Bihar के इन जिलों में ऐसा रहेगा मौसम का हाल। IMD Patna की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार उत्तर पूर्व Bihar के supaul, अररिया, kishanganj, madhepura, saharsa, purnea में लगभग सभी स्थानों पर मेघ गर्जन के साथ आकाशीय बिजली की संभावना जताई गई है। इसके साथ ही दक्षिण पश्चिम Bihar के बक्सर, Bhojpur, rohtas, भभुआ, अरवल, औरंगाबाद, jehanabad में कुछ जगहों पर बारिश हो सकती है। साथ ही दक्षिण मध्य Bihar के बेगूसराय, गया, patna, nalanda, nawada, shiekhpura, लखीसराय में कुछ जगहों पर बारिश हो सकती है।
और दक्षिण पूर्व बिहार में बांका, भागलपुर, jamui, कटिहार, khagaria, munger में बारिश के साथ साथ आकाशीय बिजली कड़कने की चेतावनी जारी की गई है। इसके साथ ही उत्तर पश्चिम बिहार के West Champaran, siwan, east Champaran, गोपालगंज में कई स्थानों पर गरज के साथ बारिश होने की संभावना जताई गई है। इसके साथ ही मेघगर्जन और आकाशीय बिजली गिरने की संभावना भी जताई गई है। इसके साथ ही उत्तर मध्य बिहार के sitamarhi, madhubani, muzaffarpur, दरभंगा, vaishali के कई स्थानों में भी बारिश का पूर्वानुमान जारी किया गया है। अब सॉफ्टवेयर के माध्यम से शुरू होगा चकबंदी का काम। बिहार में चकबंदी के काम को डिजिटल करने की तैयारी हो रही है। इसको लेकर जल्द ही बिहार सरकार की तरफ से चक बिहार सॉफ्टवेयर को जारी किया जाएगा। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की माने तो सर्वे का काम पूरा होते ही राज्य में चकबंदी के काम में तेजी आएगी। विभाग का यह लक्ष्य है कि आने वाले 4 साल में सर्वे से लेकर चकबंदी का काम पूरा कर लिया जाए। हालांकि इसके लिए प्रत्येक महीने औसतन 1000 गांव की चकबंदी करना विभाग के सामने अभी भी बड़ी चुनौती है। वहीं चकबंदी के काम को लेकर IIT Roorkee से खास तरह का सॉफ्टवेयर चक बिहार तैयार कराया जा रहा है। इसके लिए अनुबंध की प्रक्रिया चल रही है। बिहार के 34 जेलों में बड़े पैमाने पर किया गया तबादला। इन दिनों बिहार के अलग अलग विभागों में बड़े पैमाने पर तबादला किया जा रहा है। इसी क्रम में अब बिहार के जेलों में भी बड़े पैमाने पर तबादला किया गया, जिसके तहत कई दिनों से एक ही जेल में पदस्थापित अधिकारियों को इधर से उधर किया गया है। जिसके तहत ही कारा महानिरीक्षक मिथिलेश मिश्र ने विभिन्न जेलों में जमे 20 जेलर और 14 सहायक सुपरिटेंडेंट का तबादला कर दिया। सरकार की तरफ से अधिसूचना जारी की गई है, जिसमें प्रदीप कुमार सिंह, मोहम्मद जफर आलम, सरोज कुमार, शंभू कुमार दास, मृत्युंजय कुमार, प्रमोद कुमार, राम विनोद सिंह, भजन दास, संदीप कुमार वर्मा, सुधीर कुमार शर्मा, उमाशंकर शर्मा, सुनील कुमार गुप्ता, मनोज कुमार सिंह, विपिन कुमार सिंह का नाम शामिल है। बिहार में 7 राज्यों में आने वालों पर होगी खास नजर। बिहार में 7 राज्यों से आने वाले लोगों पर होगी खास नजर। कोरोना के वर्तमान माहौल के बीच डेल्टा प्लस वेरिएंट ने चिंता बढ़ा दी है। वहीं देश के कई राज्यों में कोरोना के इस नए वेरिएंट की पुष्टि भी हो गई है, जिसके बाद अब बिहार में अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही 7 राज्यों से आने वाले यात्रियों पर खास नजर बनाए रखने की बात कही गई है, जिसके तहत सिविल सर्जन विभा कुमारी ने भी अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि अभी प्रदेश में इसका मामला नहीं मिला है, लेकिन समय रहते ही अभी से हो रही इसके रोकथाम के लिए जरूरी कदम उठाना जरूरी है। और इसी के तहत 7 राज्य, जिसमें महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, गुजरात, केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश से patna आने वाले यात्रियों का कोविड-19 के लिए जिला निगरानी इकाइयों के द्वारा कोरोना जांच अनिवार्य रूप से किया जाएगा, जिसके तहत अब एयरपोर्ट से लेकर बस स्टैंड तक निगरानी बढ़ा दी गई है। पंचायत चुनाव में मतगणना के दौरान होगी वीडियोग्राफी। बिहार में पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है, जिसके बाद यह उम्मीद जताई जा रही है कि अगस्त महीने से चुनावी तैयारियां शुरू हो जाएंगी। वहीं अब पंचायत चुनाव को लेकर एक और बड़ी खबर सामने आई है, जिसके तहत चुनाव के बाद मतगणना के दौरान कोई भी गड़बड़ी ना हो, इसको ध्यान में रखते हुए ईवीएम कंट्रोल यूनिट की वीडियोग्राफी की जाएगी। इसको लेकर राज्य निर्वाचन आयोग ने सभी जिलों के जिला निर्वाचन पदाधिकारी, पंचायत सह जिलाधिकारी को निर्देश जारी कर दिया है, जिसके तहत अब मतगणना के दौरान जितने भी ईवीएम होंगे उनके कंट्रोल यूनिट की वीडियोग्राफी करवाई जाएगी। इतना ही नहीं, मतगणना के दौरान सुरक्षा इंतजाम को ध्यान में रखते हुए सीसीटीवी कैमरा भी लगाया जाएगा और सारी गतिविधियों पर नजर रखा जाएगा।
Bihar में 5 जुलाई तक मुफ्त में मिलेगा राशन। कोरोना के कारण Bihar समेत पूरे देश में कमजोर तबके के लोगों को सरकार की तरफ से मुफ्त राशन मुहैया करवाया जा रहा था। हालांकि राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम और प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत अब Bihar में मुफ्त अनाज मुहैया करवाने की अवधि को 5 जुलाई तक के लिए बढ़ा दिया गया है। इसको लेकर खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग की विशेष कार्य पदाधिकारी संगीता सिंह ने सरकार की तरफ से सभी जिलों के जिलाधिकारियों को दिशा निर्देश जारी कर दिया है। ज्ञात हो पहले यह अवधि 30 जून तक ही थी। आपको बता दें, हर जिले में लगभग 5 लाख से ज्यादा कार्डधारी हैं, जिसमें से लगभग 4 लाख से ज्यादा लाभुक अनाज अब तक ले चुके हैं।
Bihar में कोविड-19 के मिले 150 से कम मामले। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 136 मामलों की पुष्टि हुई है, जिसके बाद Bihar में एक्टिव मरीजों की संख्या 1539 पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में 8, अरवल में 2, औरंगाबाद में 3, बांका में 2, बेगूसराय में 2, भागलपुर में 5, Bhojpur में 3, बक्सर में 1, दरभंगा में 1, east Champaran में 1, गया में 5, गोपालगंज में 2, kaimur में 2, कटिहार में 3, khagaria में 3, kishanganj में 4, madhepura में 3, madhubani में 2, munger में 2, muzaffarpur में 7, nalanda में 4, nawada में 5, patna में 22, purnea में 16, rohtas में 1, saharsa में 1, samastipur में 8, saran में 6, siwan में 3, supaul में 2, vaishali में 2 मामलों की पुष्टि हुई है। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 5 ऐसे मामले सामने आए हैं जो दूसरे राज्यों के हैं, लेकिन इनके सैंपल Bihar के अलग अलग जिलों में कलेक्ट किए गए हैं। इसके साथ ही बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर 1,10,814 सैंपल की जांच की गई। वहीं 284 मरीज ठीक होकर घर वापस लौटे हैं।
Bihar के पर्यटन स्थल में आज हम बात करेंगे राजगीर की। अगर आप भी बंगाल के बाघ और गुजरात के शेर का दीदार पास से करना चाहते हैं तो राजगीर का भ्रमण जरूर करें। राजगीर और आसपास का इलाका ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और धार्मिक पर्यटन की दृष्टि से महत्वपूर्ण माना जाता है। वहीं अब राजगीर में वाइल्ड लाइफ जू सफारी का निर्माण कार्य भी लगभग पूरा हो चुका है, जिसके बाद उम्मीद जताई जा रही है कि इस साल के आखिर तक जू सफारी में सभी पशुओं को ले आया जाएगा और इसे पर्यटकों के लिए खोल दिया जाएगा। Bihar और मुंबई के बीच समर स्पेशल वीकली ट्रेन का शुरू होगा परिचालन। यात्रीगण कृपया ध्यान दें। यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए भारतीय रेलवे ने Bihar और मुंबई के बीच साप्ताहिक समर स्पेशल ट्रेन चलाने का फैसला लिया है, जिसके तहत ट्रेन संख्या 05319 छपरा पनवेल साप्ताहिक समर स्पेशल ट्रेन 6 जुलाई मंगलवार को छपरा से और 05320 पनवेल छपरा साप्ताहिक समर स्पेशल ट्रेन 7 जुलाई बुधवार को पनवेल से एक फेरा हेतु चलाई जाएगी, जिसके तहत इस समर स्पेशल ट्रेन की संरचना में SLRD के 2, साधारण द्वितीय श्रेणी के 9, शयनान श्रेणी के 9, वातानुकूलित तृतीय श्रेणी के 2 और वातानुकूलित द्वितीय श्रेणी के 1 कोच सहित कुल मिलाकर 23 कोच लगाए जाएंगे। भारत बायोटेक ने की कोवैक्सीन के ट्रायल के थर्ड फेज के नतीजों की घोषणा।
कोरोना की इस लड़ाई में भारत के दो वैक्सीन लगातार लोगों को दिए जा रहे हैं। इन सब के बीच कोरोना ने अपना वेरिएंट बदल लिया है। इसके बाद वैक्सीन के कारगर होने नहीं होने का सवाल वैज्ञानिकों के साथ साथ आम नागरिकों के जहन में भी आ गया था, जिसके बाद अब भारत बायोटेक की तरफ से राहत की खबर सामने आई है। जिसके बाद वैक्सीन के कारगर होने नहीं होने का सवाल वैज्ञानिकों के साथ साथ आम नागरिक के जहन में भी आ गया था, जिसके बाद अब भारत बायोटेक की तरफ से राहत की खबर सामने आई है, जिसके तहत भारत बायोटेक ने कोवैक्सीन को कोरोना के नए डेल्टा वेरिएंट पर 65.2% असरदार बताया है। जारी किए गए शोध के अनुसार कोवैक्सीन को वायरस के खिलाफ 77.8% प्रभावी पाया गया है। इसके साथ ही यह कोरोना वायरस के डेल्टा वेरिएंट के खिलाफ 65.2% असरदार है। वहीं कोरोना वायरस के गंभीर संक्रमण के खिलाफ इसको 93.4% प्रभावी पाया गया है। कोवैक्सीन हल्के और गंभीर कोविड-19 के मामलों में 78% प्रभावी पाई गई है। बिहार मद्य निषेध कानून पर patna हाईकोर्ट ने जारी किया अहम फैसला। बिहार मद्य निषेध कानून पर patna हाईकोर्ट ने बीते दिन अहम फैसला सुनाया है, जिसके तहत अगर निश्चित समय में राजसात की प्रक्रिया नहीं की गई तो जब्त संपत्ति, गाड़ी, सामान न्यायालय की तरफ से जारी आदेश के बाद रिलीज कर दिया जाएगा। इस बाबत मुख्य न्यायाधीश एस कुमार की खंडपीठ ने साफ किया है कि हाईकोर्ट में राजसात की कार्रवाई शुरू नहीं करने और जब्ती पर अवैध आदेश पारित करने वाली याचिकाओं की भरमार है। इसके शीघ्र समापन हेतु कोर्ट ने कई बार भी निर्देश जारी किया है। खंडपीठ ने कहा है कि हम आशा करते हैं कि प्राधिकार कानूनी प्रक्रिया का पालन करते हुए तय समय के अंदर जब्त संपत्ति को राजसात करने की प्रक्रिया पूरी करे। ऐसा नहीं करने पर उक्त संपत्ति, सामान, गाड़ी इत्यादि को रिलीज कर दिया जाएगा। स्वास्थ्य विभाग ने लॉकडाउन को लेकर अधिकारियों से लिया फीडबैक। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आपदा प्रबंधन को लेकर 6 जुलाई को एक अहम बैठक करने वाले हैं, जिसमें लॉकडाउन और स्कूल को खोलने पर निर्णय लेने की संभावना जताई गई है। इससे पहले स्वास्थ्य विभाग ने एक वर्चुअल बैठक बीते दिन बुलाई, जिसमें विभागीय अधिकारियों के अलावा सभी डीएम, एसएसपी और एसपी शामिल हुए थे, जिसके तहत ज्यादातर अधिकारियों ने कोरोना की संभावित तीसरी लहर को देखते हुए कड़ाई बरतने की अपील की है। वहीं कुछ प्रतिशत अधिकारियों ने कहा है कि सभी दुकानों को सामान्य रूप से पहले की तरह खोल दिया जाना चाहिए। वहीं अधिकांश लोगों का मानना है कि फिलहाल स्कूल कॉलेज नहीं खोले जाने चाहिए। लगातार बढ़ रहे जलस्तर को देखते हुए khagaria में फ्लड फाइटिंग फोर्स हुई तैनात। khagaria में कोसी और बागमती का जलस्तर बढ़ता जा रहा है, जिसके बाद से ही कोसी बागमती पर बने बांध तटबंधों की निगरानी की जा रही है। इसके साथ ही चौकसी भी बढ़ा दी गई है। इतना ही नहीं, khagaria में बाढ़ की लगातार बढ़ रही संभावनाओं को देखते हुए फ्लड फाइटिंग फोर्स तैनात कर दिया गया है। बागमती नदी की बात करें तो शुक्रवार से ही इसके जलस्तर में वृद्धि देखने को मिल रही है। फ्लड फाइटिंग फोर्स के शैलेश कुमार सिंह 3 दिनों से khagaria में कैंप लगाए हुए हैं। जिला प्रशासन की तरफ से शनिवार को जारी रिपोर्ट में जिले के बाढ़ नियंत्रण प्रमंडल 1 और बाढ़ नियंत्रण प्रमंडल 2 के तहत सभी बांध तटबंधों को सुरक्षित हालांकि फिलहाल बताया गया है। जदयू के पूर्व विधायक महेश्वर सिंह राजद में हुए शामिल। इन दिनों जदयू के अंदर उठापटक की स्थिति देखने को मिल रही है। मदन सहनी, मंजीत सिंह, महेश्वर सिंह ऐसे नाम सामने आए हैं जिन्होंने अपनी ही पार्टी के खिलाफ बगावत शुरू कर दिया है। हालांकि पार्टी ने लेशी सिंह की मदद से मंजीत सिंह को अलग होने से तो रोक लिया, लेकिन पार्टी जदयू के पूर्व विधायक महेश्वर सिंह को रोकने में कामयाब नहीं हो पाई। यही कारण है कि बीते दिन बिहार के पूर्वी चंपारण जिले के हरसिद्धि विधानसभा क्षेत्र से जदयू के विधायक रहे महेश्वर सिंह राजद में शामिल हो गए हैं, जिसके तहत तेजस्वी यादव के सामने उन्होंने राजद में ज्वाइन किया। इस दौरान उन्होंने लालू प्रसाद यादव को अपना नेता बताते हुए कहा कि जिस दिन मेरी मुलाकात लालू प्रसाद से हुई उसी समय मैंने तेजस्वी जी को अपना नेता मान लिया था। वहीं इस दौरान तेजस्वी यादव ने भी सरकार पर निशाना साधते हुए सरकार के अंदर भ्रष्टाचार के बढ़ने की बात कही है। अफसरशाही के मामले में मदन सहनी और जीवेश मिश्रा आए आमने सामने। अफसरशाही को लेकर बिहार सरकार के बीच ठनी देखने को मिल रही है, जहां एक तरफ समाज कल्याण मंत्री मदन सहनी ने विभागों में अफसरशाही को लेकर अपने इस्तीफे की पेशकश कर दी है, वहीं दूसरी तरफ श्रम संसाधन विभाग के मंत्री जीवेश मिश्रा ने कहा है कि बिहार में अफसरशाही नहीं है, तालमेल बिठाकर चलना चाहिए। इस पर मदन सहनी ने जमकर नाराजगी जाहिर करते हुए मंत्री को अपने हद में रहने की सलाह दे दी है। जीवेश मिश्रा ने आगे ये भी कहा है कि मंत्री मदन सहनी की बातों पर प्रतिक्रिया उचित नहीं है, लेकिन मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के नेतृत्व में जो विभाग वो संभाल रहे हैं वहां जनता का राज है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। मराठा सेना ने 1760 में दिल्ली पर कब्जा किया। ईस्ट इंडिया कंपनी ने 1789 में पेशवा और निजाम के साथ टीपू सुल्तान के खिलाफ संधि की। स्वतंत्रता संग्राम सेनानी वासुदेव बलवंत फड़के को 1879 में गिरफ्तार कर लिया गया। हिंदी फिल्मों के अभिनेता सुशील कुमार का जन्म 1945 में आज ही के दिन हुआ था। भारत के भूतपूर्व कार्यवाहक प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंदा का जन्म 1898 में आज ही के दिन हुआ था। बॉलीवुड फिल्म जगत के प्रसिद्ध गीतकार भरत व्यास का निधन 1982 में आज ही के दिन हुआ था। अब घर बैठे बैठे पता कर सकते हैं अपने पीएफ खाते का पैसा। अब अपने पीएफ अकाउंट में जमा पैसे की जानकारी आप बस एक मिस्ड कॉल से ले सकेंगे। इसके लिए आपको अपने पीएफ अकाउंट में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से 01122901406 पर मिस्ड कॉल करना होगा। इसके बाद आपके पास एक मैसेज आएगा जिसमें आपको अपने अकाउंट में मौजूदा पीएफ के पैसे की जानकारी मिल जाएगी। इसके साथ ही आप एसएमएस के माध्यम से भी जानकारी ले सकते हैं, जिसके तहत आप EPFOHO UAN type करके 7738299899 पर भेजने से आपके अकाउंट का बैलेंस आपके पास आ जाएगा। अब कोरोना वैक्सीनेशन और टेस्ट रिपोर्ट आपके फोन में हो जाएगी सेव। कोरोना के वर्तमान माहौल में वैक्सीनेशन बेहद ही अहम हो गया है। कहीं भी बाहर जाने के लिए आपको एक फिजिकल वैक्सीनेशन कार्ड और कोरोना टेस्ट रिपोर्ट लेकर जाना पड़ता है, जिसमें अपने वैक्सीनेशन के डोजेस की जानकारी वहां पर लिखी होती है। लेकिन अब गूगल ने एक नए फीचर को रोल किया है। इसकी मदद से आप डिजिटल वैक्सीनेशन कार्ड और कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट सेव कर पाएंगे। हालांकि पहले यह फीचर एंड्रॉइड यूजर के लिए रोल किया जाएगा। इसकी मदद से आप वैक्सीनेशन कार्ड या फिर अन्य कोरोना से संबंधित रिपोर्ट्स को अपने फोन में स्टोर कर पाएंगे। इतना ही नहीं, आप इन डॉक्यूमेंट्स को बिना इंटरनेट के भी एक्सेस कर पाएंगे और उन्हें अपने फोन के होम स्क्रीन पर सेव कर पाएंगे। विराट कोहली के बयान पर आर अश्विन ने किया कप्तान का बचाव। भारतीय टीम के कप्तान विराट कोहली की विश्व टेस्ट चैंपियनशिप में एक टेस्ट के बजाय बेस्ट ऑफ 3 सीरीज की नसीहत पर चर्चाएं शुरू हो गई थी, जिसके बाद अब अनुभवी भारतीय ऑफ स्पिनर रविचंद्रन अश्विन ने विराट का बचाव किया है, जिसके तहत उन्होंने कहा कि कप्तान ने केवल अपनी राय व्यक्त की थी। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल एक टेस्ट के बजाय बेस्ट ऑफ 3 सीरीज होनी चाहिए, लेकिन कभी इसके फॉर्मेट को बदलने की मांग नहीं की थी। अश्विन ने आगे कहा कि यह हास्यास्पद है। मैच खत्म होने के बाद माइकल एथर्टन ने उनसे पूछा कि वे WTC में क्या चीज अलग तरह से कर सकते थे। विराट ने इस विशेष संदर्भ में उत्तर दिया कि अगर 3 मैच खेले जाते तो एक टीम के लिए परिस्थितियों का अनुकूल होना और वापसी संभव होता।
आमिर खान और किरण ने एक दूसरे से अलग होने का लिया फैसला। 15 साल की शादी के बाद अब आमिर खान ने अपनी पत्नी किरण से अलग होने का फैसला ले लिया है। इसको लेकर दोनों ने ही सामूहिक घोषणा कर दी है, जिसके तहत दोनों ने बताया कि यह फैसला दोनों की रजामंदी से लिया गया है। इसके साथ ही दोनों ने यह भी कहा है कि 15 खूबसूरत वर्षों में हमने एक साथ जीवन भर के अनुभव, आनंद और हंसी साझा की है और हमारा रिश्ता केवल विश्वास, सम्मान और प्यार से बढ़ा है। अब हम अपने जीवन में एक नया अध्याय शुरू करना चाहेंगे। अब हम पति पत्नी के रूप में नहीं बल्कि एक दूसरे के लिए सह माता पिता और परिवार के सदस्य के रूप में आगे बढ़ेंगे। उन्होंने आगे ये भी कहा कि हमने कुछ समय पहले एक नियोजित अलगाव शुरू किया था और अब इस व्यवस्था को औपचारिक रूप देने में सहज महसूस करते हैं। दरभंगा एयरपोर्ट से कोलकाता और हैदराबाद के लिए शुरू होगी इंडिगो की फ्लाइट सेवा। दरभंगा एयरपोर्ट से स्पाइसजेट के बाद इंडिगो अब 5 जुलाई से अपनी सेवा की शुरुआत करने वाला है। इसको लेकर सारी तैयारियां पूरी कर ली गई है, जिसके तहत इंडिगो अब हर दिन दरभंगा से हैदराबाद और कोलकाता के लिए अपनी उड़ान सेवा शुरू करेगा। एयरपोर्ट प्रशासन की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार दरभंगा एयरपोर्ट से हैदराबाद के लिए हर दिन 12:45 पर इंडिगो की उड़ान टेक ऑफ करेगी, जो कि 2 घंटे के सफर के बाद दोपहर 2:45 पर हैदराबाद पहुंचेगी। वहीं हैदराबाद की सुबह से 10:15 पर विमान दरभंगा के लिए उड़ान भरेगी, जो कि 4:10 पर कोलकाता पहुंचेगी। अब आइए जानते हैं सराफा बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव। अगर हम सराफा बाजार की बात करें तो सोने का भाव 3 जुलाई को 22 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 46,250 रुपए था। इसके साथ ही 24 कैरेट के लिए प्रति 10 ग्राम 47,250 रुपए था। इसके साथ ही अगर हम चांदी की बात करें तो चांदी का भाव प्रति किलो 69,200 रुपए था। इसके साथ ही राजधानी patna में पेट्रोल की कीमत 101.75 रुपए प्रति लीटर और डीजल 95.03 रुपए प्रति लीटर था। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है माधवी कुमारी, शौलाज कुमार, अरविंद कुमार, मिथुन कुमार पंडित, राकेश कुमार, रवि रंजन, असलम राज, बाबूलाल मरांडी, आदित्य कुमार, शिवशंकर कुमार, रविंद्र पासवान, विजय घायल, नुन्नू कुमार, muzaffarpur Bihar. इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं, मगर समय के अभाव के कारण हम उनका नाम नहीं ले पाए, लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम कल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जनता दरबार की शुरुआत एक बार फिर से होनी चाहिए या नहीं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।